नमस्ते दोस्तों, तो आज हम आए हैं saputara में और शीतल वेज रेस्टोरेंट में है, Kathiyawadi रेसिपी है, lasniya batata है, थोड़ा सलाद है साथ में, और ये है shev tamata. shev tamata की सब्जी काफ़ी फेमस है Kathiyawadi क्यूजिन में, तो ये हमने मंगाया। और साथ में बाजरे का रोटला। यहाँ की सेव थोड़ी सी पतली है, जो कि आमतौर से मैंने देखी थोड़ी सी मोटी सेव यूज़ होती है। ये भी काफ़ी बढ़िया है, मुझे तो बहुत पसंद आई है।
हमारे सामने है खूबसूरत saputara लेक। saputara एक पिकनिक स्पॉट है, वीकेंड डेस्टिनेशन कह सकते हैं nashik और surat के लोगों के लिए। दोनों जगह से ये काफ़ी नज़दीक है। यहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटीज़ और स्पॉट्स भी है, एक दो दिन यहाँ पे आराम से बिता सकते हैं। यह है surat से nashik की तरफ जाने वाला हाईवे। आज स्पेशल डे है, मदर्स डे, तो हम भी यहाँ घूमने आए थे। हम खाना खाएंगे Shital Kathiyawadi veg restaurant में। हम Kathiyawadi क्यूजीन की प्रिपरेशन कैसे होती है वो भी जानेंगे।
ये बन रहा है lasniya batata ना।
सबसे कौन सा ज़्यादा चलता है Kathiyawadi डिश में?
Kathiyawadi में लहसुन बटाटा, रिंगण भरता, shev tamata, बाजरे का रोटी, कड़ी khichdi, वगर दही, रायता, ये shev tamata है।
अच्छा।
चलो रोटला बटर डाल दें।
हाँ, बटर। ये क्या अदरक लहसुन है क्या?
हाँ, अदरक लहसुन पेस्ट
अच्छा, ये अगली स्पेशलिटी बन रही है vaghareli rotla.
रोटलो। हाँ
ये फुल फ्लेम पे जो कुकिंग होता है ना, वो ढाबे का मज़ा ही बढ़िया है उसका एक बढ़िया सा फ्लेवर आता है। ये अभी दही में बनेगा?
हाँ, नहीं।
अच्छा,
ये कैसे आमतौर से नाश्ते में खाया जाता है?
नहीं, हाँ, नाश्ते में और ये दोपहर को Kathiyawadi के साथ पहला पहला सब्जी रोटी खाने से पहले ही खा लेते थे लोग, बाद में सब्जी रोटी खाते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
थोड़ा दही भी आ जाता है उसमें, दही भी आ जाता है, थोड़ा सास डालने का, तो खट्टा मीठा का स्वाद आता है।
हाँ हाँ, अच्छा, थोड़ा दही थोड़ा छाछ, हाँ हाँ हाँ। और ये है बाजरे के रोटी के टुकड़े, ऊपर से आ गया थोड़ा धनिया। ये बन गया अपना vaghareli rotla और ऊपर से धनिया। नमस्ते दोस्तों, तो आज हम आए हैं saputara में और शीतल वेज रेस्टोरेंट में है Kathiyawadi, और हमारा खाना हमने मंगा लिया है। तो सबसे पहले देखते हैं, थोड़ा पैन करेंगे यहाँ पे। ये मंगाया हमने lasniya batata, क्योंकि Kathiyawadi रेसिपी है। lasniya batata है, थोड़ा सलाद है साथ में, और ये है shev tamata. shev tamata की सब्ज़ी काफ़ी फेमस है Kathiyawadi क्यूजिन में, तो ये हमने मंगाया। और साथ में बाजरे का रोटला, घी लगा के बाजरे का रोटला मंगाया। तो टेस्ट करके देखते हैं इसको और आपको रिव्यू देते हैं। तो ट्राई करेंगे। एक कट कर परत आता है ह्याच्यावर में तो काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है दोनों, shev tamata और lasniya batata. अभी ट्राई भी करके देखते हैं। सबसे पहले ट्राई करेंगे lasniya batata. ग्रेवी है, आलू की पीसेस है, कांदा टमाटर वाली ग्रेवी है Kathiyawadi स्टाइल में, और फुल फ्लेम पे बनाई गई है, तो उसका स्मोकी फ्लेवर भी अलग से आता होगा।
बढ़िया इम्पोर्ट हो चुका है इसमें, lasniya batata है, बढ़िया स्मोकी फ्लेवर इम्पोर्ट हो चुका है। हाई फ्लेम पे जो कुकिंग करते हैं, टिपिकल dhaba टाइप का फ्लेवर जो आता है वो काफ़ी बढ़िया है। और एक बाइट लेके देखते हैं, काफ़ी बढ़िया। अब बढ़ते हैं अगली सब्जी की तरफ। ये shev tamata, यहाँ की सेव थोड़ी सी पतली है, जो कि आमतौर से मैंने देखी थोड़ी सी मोटी सेव यूज़ होती है, पर ये भी काफ़ी पॉपुलर सब्जी है तो ये भी ट्राई करते हैं। ये भी काफ़ी बढ़िया है, मुझे तो बहुत पसंद आई है। सेव का अपना एक फ्लेवर है और ऊपर से जो स्मोकी फ्लेवर है वो तो है ही इसमें भी, तो ये तो मस्ट ट्राई है shev tamata. जब भी आप यहाँ विज़िट करें Kathiyawadi hotel, Shital Kathiyawadi hotel, pure veg, और काफ़ी बढ़िया खाना है, सिंपल और एकदम फ्लेवरफुल खाना है, ज़्यादा स्पाइसी नहीं है पर फ्लेवर्स काफ़ी बढ़िया है। तो स्पेशल Kathiyawadi आइटम मसाला छाछ, इसको तो आप मिस नहीं कर सकते, तो ये भी हमने मंगा लिया इसके साथ। थोड़ा सा आमतौर से ऑयली होता है kathiawadi food थोड़ा सा, और उसको सही तरीके से बैलेंस करता है एक तरीके से मसाला छाछ। पर यहाँ देख रहा हूँ मैं ज़्यादा ऑयली भी नहीं है, काफ़ी अच्छी तरीके से बना है ये। और टेस्ट और फ्लेवर्स के तो क्या कहना है, एकदम सिंपल और होमली फूड है जो कि फ्लेवर्स और टेस्ट में काफ़ी बढ़िया है। ये हमने मंगाए थोड़े पराठे और vaghareli roti, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन अगर गलत होगा तो माफ़ कर दीजिएगा।
चांगला आहे मालक ना।
ये ट्राई करेंगे वघारेलो रोटी, बढ़िया दही और छाछ में बना हुआ खट्टा मीठा डिश है ये भी काफ़ी बढ़िया है। अब हम एंड करेंगे ये Kathiyawadi masala khichdi के साथ, कढ़ी और खिचड़ी साथ में। तो हम आए हैं यहाँ पे Shital Kathiyawadi restaurant, veg restaurant है saputara में, और हमें उनके ओनर के साथ। सर जी आपका नाम क्या है?
बच्चे बोए सर।
अच्छा बच्चू भैया।
हाँ जी।
और ये एरिया को क्या बोलते हैं इसको?
ये saputara nashik road, ये शाही बाजार।
saputara nashik road, ये साई बाज़ार बोलते हैं।
हाँ जी।
ओके। और ये कितने साल से लगभग रेस्टोरेंट यहाँ पे?
ये 22 साल से चल रहा है।
22 साल से।
हाँ जी।
अच्छा, आप प्रॉपर कहाँ से हैं वैसे?
प्रॉपर इधर के है, इधर से नीचे घाट के नीचे रहता हूँ मैं, मालेगांव नाम करके 2 किलोमीटर है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो खाना तो काफ़ी टेस्टी था, हमने काफ़ी एंजॉय किया और सर ने हमें प्रिपरेशन भी बताई इसकी।
हाँ जी, हाँ हाँ जी,
तो ज़रूर विज़िट कीजिएगा साई बाज़ार में Shital Kathiyawadi रेस्टोरेंट।
हाँ जी,
और ख़ास करके मैं रिकमेंड करूँगा कि Kathiyawadi खाने का आस्वाद लीजिएगा। Thank you sir.
हाँ जी।
वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करना। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखना। मिलेंगे अगले एपिसोड में।